प्रस्तुत हुआ हूँ। तो आइए कविता की ओर बढ़ने से पहले कविता से जुड़ी कुछ बातें जान लेते हैं। सुमित्रानंदन पंत की ताज कविता हिंदी साहित्य की प्रसिद्ध कविताओं में से एक है। इस प्रगतिशील विचारधारा से संपृक्त कविता की रचना 1935 ईस्वी में लिखित एवं 1936 में प्रकाशित मानी जाती है। यह कविता पंत जी की कविता संग्रह युगांत में संग्रहित है। हिंदी साहित्य में छायावाद के महानतम कवि पंत जी ने ताज कविता में व्यंग्यात्मकता के साथ मानवतावादी और प्रगतिशील विचार को व्यक्त किए हैं। साधारणतः लोग ताजमहल को खूबसूरत इमारत और शिल्प कला का अद्भुत नमूना मानते हैं, परंतु निराला जी ताजमहल को मृत्यु का प्रतीक, एक समाधि या कब्र के तौर पर देखते हैं और ताजमहल के निर्माण के कारणों को उचित न मानकर अपने विचार व्यक्त करते हैं। निराला जी का मानना था कि एक मृतक के लिए संगमरमर की इतनी भव्य और बहुमूल्य इमारत बनाई गई है, जबकि संसार भर में जीवित लोगों के पास रहने के लिए घर नहीं है। इस समाज में जीवित लोगों का जीवन कष्टमय, कुरूप और भद्दा है और यहाँ मृतकों को सजाया जा रहा है। निराला जी मुर्दा लोगों को मुर्दों के साथ ही रहने देना चाहते हैं और जीवित मानव को ईश्वरीय चेतना के साथ जीवित रहकर सांसारिक जीवन को भोगने की बात करते हैं। तो आइए कविता की ओर अग्रसर होते हैं। तो कविता की पंक्तियों के भावार्थ से पहले आप देख सकते हैं कि इन पंक्तियों के दाहिने तरफ मैंने शब्दों के अर्थ दिए हैं। कविता में जो कठिन शब्द आए हैं उसे मैंने लाल रंग से रंग दिया है और दाहिने तरफ नीले रंग से उसके अर्थ को लिखा हूँ। जैसे कि अपार्थिव, इसका अर्थ हुआ जो पृथ्वी से संबंधित ना हो। दूसरी पंक्ति में है विषन्न, इसका अर्थ हुआ उदास या दुखी।
इसके बाद तीसरे पंक्ति में है सौध। दाहिने तरफ़ आप देख सकते हैं सफेदी या <coughs> पलस्तर किया हुआ। इसके बाद चौथे पंक्ति में है क्षुधातुर और वासविहीन। क्षुधातुर का अर्थ है भूख से व्याकुल, दाहिने तरफ़ आप देख सकते हैं। इसके बाद वासविहीन है, वासविहीन अर्थात जिसके पास घर नहीं होता, घर रहित। इसके बाद पंक्ति की ओर बढ़ते हैं, हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन, जब विषन्न निर्जो परा हो जग का जीवन। संग सौध में हो श्रृंगार मरण का शोभन, नग्न क्षुधातुर वासविहीन रहे जीवित जन। तो इन पंक्तियों की आप देख सकते हैं व्याख्या। कवि व्यक्त काव्य की प्रथम पंक्ति में बड़े दुख के साथ कहते हैं कि मृतक लोगों का ऐसा अमरत्वपूर्ण पूजन है जो व्यक्ति इस संसार में है ही नहीं, बल्कि वे अलौकिक हो गए हैं। उनका पूजन करते मानव को देखकर कवि के मन में प्रश्न जगता है। निराला ताज को भव्य सौंदर्यमय अलौकिक चिर स्थायी तथा आस्था श्रद्धा का प्रतीक मानते हैं। उनका कहना है कि लोग ताजमहल रूपी स्मारक मृतकों के प्रति अपनी आस्था और श्रद्धा व्यक्त करते हैं, यह उचित नहीं है। निराला जी कहते हैं, संसार में रहने वाले जीवित लोगों का जीवन इतना विषाद भरा है, दुखी है, तब भी निर्जीव जड़ चैतन्यहीन के पीछे इतना बड़ा व्यय और श्रद्धा रखना उचित और न्यायसंगत नहीं लगता। यह मृत्यु को संगमरमर के भव्य महलों को शोभायुक्त तरीके से श्रृंगार करके सजाया जाता है और इस संसार में रहने वाले साधारण जनता को तन तक ढकने को वस्त्र, खाने को भोजन नहीं मिलता, वे बेघर रहते हैं। अर्थात जीवित जन अपनी सामान्य आवश्यकता के तौर पर अन्न, वस्त्र और आवास विहीन रहते हैं। तब यह कितना उचित है? निराला जी के मन में प्रश्न उठता है कि यहाँ मृतक को स्वीकार कर जीवित को त्यागना क्या अन्याय और अनुचित नहीं है?
तो इस प्रकार से पंत जी ने व्यंग्य करते हुए ताजमहल के बारे में कहा है। आइए दूसरी पंक्ति की ओर बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं पंक्ति में व्यक्ति शब्द आए हैं। इसका अर्थ दाहिने तरफ़ आप देख सकते हैं, आसक्ति रहित। दूसरी पंक्ति में रति रति का अर्थ होता है आनंद। तीसरे पंक्ति में है वरण वरण का अर्थ होता है चुनना, स्वीकारना। चौथी पंक्ति में है प्रांगण यानी कि आँगन। आइए कविता की ओर बढ़ते हैं। मानव ऐसी भी व्यक्ति क्या जीवन के प्रति? आत्मा का अपमान, प्रेत और छाया से रति, प्रेम अर्चना यही करे हम मरण को वर्णन, स्थापित कर कंकाल भरे जीवन का प्रांगण। यहाँ प्रश्न करते हुए कहते हैं कवि, आइए व्याख्या की ओर बढ़ते हैं। इन पंक्तियों में कवि मानव जनित मानव जाति को संबोधित करते हुए कहते हैं कि जीवन के प्रति इतनी उदासीनता क्यों रखते हो? जीवित लोगों को अपमानित कर उनके आत्मा का अपमान क्यों करते हो? जो लोग जीवित है, उनकी उपेक्षा करते हो, ये मानव ऐसा क्यों करते हो? जो इस संसार को छोड़कर मात्र प्रेम और छाया बनकर रह गए हैं, जिसकी केवल स्मृतियाँ शेष रह गई है, उनके प्रति इतना ज़्यादा प्रेम लगाव क्यों रखते हो? निराला जी पुनः प्रश्न करते हैं, मानो यही तुम्हारा प्रेम और लगाव है? मृतक को अपना कर उसे प्रेम करो और जीवित जन की उपेक्षा, अपमान और अनादर करो। तो इस प्रकार से पंत जी यहाँ प्रश्न करते हैं हमसे कि हम एक जीवित प्राणी को तिरस्कृत करते हैं और मरे हुए लोगों को जो इस संसार में नहीं है, उसे हम साज सज्जा के साथ सजाते हैं। आइए अगली पंक्ति की ओर बढ़ते हैं। दूसरी पंक्ति में यहाँ एक शब्द आए हैं, कुत्सित। कुत्सित का अर्थ है, देखिए आप नीले रंग से यहाँ लिखा गया है, निंदित या नीच। चतुर्थ पंक्ति में है मोहांध। मोहांध का अर्थ होता है मुँह या प्रेम में अंध।
शव को दे हम रूप रंग आदर मानव का, मानव को हम कुत्सित चित्र बना दे शव का। गत युग के बहु धर्म रूढ़ी के ताज मनोहर, मानव के मोहांध हृदय में किए हुए घर। आइए व्याख्या की ओर बढ़ते हैं। हम संसार भर के मृतक के लिए भव्य और सुंदर संगमरमर की इमारतें, कब्र तथा महल बनाए और उनसे कंकाल यानी अस्थि पंजर को रखें। संसार में जो स्थान जीवित जन के लिए सुरक्षित है, उसे मृतकों से नहीं भरना चाहिए। अतः जीवित मानव के प्रति प्रेम रखे, उनका पूजन करे और उसे यथार्थ जीवन में स्थान देना ही उचित है। सर्वप्रथम हमें जीवित लोगों के बारे में सोचना चाहिए, उन्हें मान, सम्मान, आदर, रंग, रूप, शोभा और सत्कार देने चाहिए, जो हम एक शव, मृतक या छाया को दे रहे हैं। निराला जी के अनुसार यह उचित नहीं कि जीवन में जीवित मानव को एक भद्दा चित्र या प्रतीक समझकर उसे छोड़ दे। यह उचित नहीं कि लोग मुर्दे को जिंदा मनुष्य की तरह सजा और संवार रहे हैं, सम्मान दे रहे हैं, जबकि जीवित मनुष्य को हम कुरूप बना रहे हैं, जो कि उचित नहीं है। अत्यधिक मोह या लगाव के कारण लोग सत्य को देख नहीं पा रहे हैं और ताजमहल जैसे रूढ़िवादी स्मारक को अपने दिलों में बसाए हुए हैं। आदमी अज्ञान, भ्रम या बहुत ज़्यादा लगाव के कारण दिशाहीन हो गए हैं और यह नहीं समझ पा रहे हैं कि किसे अपने मन में स्थान देना चाहिए और किसे नहीं। अज्ञानता के कारण ही ताजमहल जैसे स्मारकों को मनुष्य अपने हृदय में स्थान दिए हुए हैं, जो कि हमारे शोषण का प्रतीक भी है। आइए अगली पंक्ति की ओर बढ़ते हैं।
भूल गए हम जीवन का संदेश नश्वर। यहाँ देखिए नश्वर शब्द आया है। नश्वर शब्द का अर्थ है सनातन या ध्रुव या जो नष्ट नहीं होता। तो चलिए पंक्ति की ओर बढ़ते हैं। भूल गए हम जीवन का संदेश नश्वर, मृतकों के है मृतक, जीवितों का है ईश्वर। तो यहाँ भावार्थ होगा, हम मनुष्य जीवन मिलते ही जीवन के नश्वर अमर संदेश, नियम या सिद्धांत भूल गए हैं। निराला जी कहते हैं कि जीवन के प्रति हम इतने लापरवाह हो गए हैं कि मुर्दा लोगों को मृतकों के साथ ही रहने देना चाहिए और जीवित लोगों को श्रेष्ठ बनाने का प्रयास करना चाहिए। जो लोग जीवित हैं उनके भीतर ईश्वरीय तत्व है, चेतना है। इसी कारण हमें एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए और मृत्यु को अनावश्यक महत्व नहीं देना चाहिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ निराला जी ने किस प्रकार से व्यंग्य करते हुए लोगों के मन में उपस्थित भ्रम को दूर करने की कोशिश की है कि मनुष्य जो इस संसार में नहीं है उसका पूजन करते हैं, उसे सत्कार सम्मान देते हैं, उसे साज सज्जा के साथ सजाते हैं। परंतु इसके ठीक विपरीत जो मनुष्य इस संसार में जीवित हैं उसका अनादर करते हैं, अपने रुपए धन का अपव्यय करते हैं। जो मर गए हैं उनके लिए वे अधिक से अधिक खर्च करते हैं सिर्फ दिखावे के लिए। और जो जीवित हैं हमारे आसपास में, जिसे एक वक्त का भोजन तक नसीब नहीं होता है, जिसके तन पर वस्त्र नहीं मिलते हैं, जिन्हें सर ढकने के लिए घर तक झोपड़ी तक नहीं है, उसके बारे में हम नहीं सोचते हैं। इन्हीं बातों को चूंकि निराला जी छायावादी कवि है, मगर अपने प्रगतिवादी विचारधारा से यहाँ यह कहते हैं कि हमें जो दरिद्र है हमारे आंखों के सामा सामने, जिनके पास कुछ नहीं है, उसे हमें देखना है, हमें उसकी मदद करनी है। इसके साथ ही ये कविता पूर्ण होता है।